जय हिंद, मैं हूँ कर्नल दानवीर और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel DANVIR SINGH। मैं आज बात करने वाला हूँ CDS की, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ की, और ये समझाने का प्रयास करूँगा कि क्यों इतनी देरी हो रही है इस अहम पद को भरने में। आपको अगर याद होगा, 8 दिसंबर को पिछले साल हमारे chief of defence staff general Bipin Rawat जब वेलिंगटन जा रहे थे तो वो एम आई सेवनटीन के क्रैश में खत्म हो गए और वो दिन और आज का दिन अभी तक चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ की कुर्सी खाली है। तो क्या ये अहम पद इतना अहम नहीं था जितना हम सब मानते हैं, या इसके पीछे और कोई वजह है? कुछ लोग कह रहे हैं कि मोदी सरकार को ऐसा महसूस हुआ कि इस पोस्ट के चलते तीनों सेनाओं के बीच में कुछ फ्रिक्शन ज्यादा बढ़ गई है। कुछ लोगों को लगता है कि ये पोस्ट हमने क्रिएट कर दी तो ये एक बहुत बड़ा खतरा बन सकता है हमारे लिए, और मोदी सरकार को ये काम करने के बाद ऐसा लग रहा है कि शायद ऐसा ही था, इसीलिए ये पोस्ट खाली रखी गई है। लेकिन दरअसल ऐसा नहीं है। मैं आपको समझाता हूँ कि इसमें देरी क्यों हो रही है। अब जहाँ तक चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ का बात है, 1947 में आजादी के बाद ही इस तरीके का एक प्रावधान या इस तरीके की सोच, अ, सरकार के सामने थी, उसके सामने प्रपोजल था कि तीनों सेनाओं को इंटीग्रेट करके एक, एक common commander in chief type कोई पोस्ट होनी चाहिए। इस तरीके की बातें चलती रहीं, बासठ के युद्ध, पैंसठ, इकहत्तर और इकहत्तर के युद्ध के बाद तो ये बहुत बुरी तरह महसूस होने लगा। जब इस तरीके की बातें और ज्यादा, आ, प्रचलित हुई तो एक एयर चीफ, आ, थे, उन्होंने ये कहा कि भाई अगर इस तरीके का कोई अपॉइंटमेंट लेके आया गया तो मैं रिजाइन कर दूँगा। तो इससे सरकार बैकफुट पे आ गई और इसको ठंडे बस्ते में डाल दिया गया। फिर कारगिल का युद्ध हुआ और कारगिल के युद्ध में ये चीज बहुत सामने और बहुत ही स्पष्ट तौर पर नजर आई कि तीनों सेनाओं, खासतौर से इस केस में कारगिल में एयरफोर्स और आर्मी के बीच में वो तालमेल, आ, नहीं पाया गया और उसके चलते काफी नुकसान, आ, फौज के जवानों को उठाना पड़ा। अब ये क्यों, क्या ये जान के हुआ? ऑब्वियसली not, ऐसे कोई जान के नहीं करता है, लेकिन ऑर्गेनाइजेशनल इश्यूज हैं। कैसे? मान लो कि फौज को क्लोज सपोर्ट सॉर्टीज चाहिए, मिशन चाहिए। क्लोज सपोर्ट मतलब जहाँ पर फौजी लड़ रहे हैं, जहाँ पर कॉन्टैक्ट बैटल चल रहा है, दुश्मन की सेना और आपकी सेना आपस में युद्ध लड़ रही है, वहाँ पर आपको क्लोज सपोर्ट चाहिए। यानी कि दुश्मन के टैंकों पर, दुश्मन की पोस्टों पर, दुश्मन के जो पोजीशंस हैं उसके ऊपर एयर स्ट्राइक चाहिए। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा? उसके लिए आपको अपने हेडक्वार्टर में बताना पड़ेगा, डिवीजन हेडक्वार्टर से बात कोर हेडक्वार्टर में जाएगी, कोर हेडक्वार्टर के अंदर टैग हेडक्वार्टर, एक एयरफोर्स का एक छोटा सा एक विंग होता है, उसको बताई जाएगी। वो टैग हेडक्वार्टर जो है फिर जो भी उनका एयर एयर हेडक्वार्टर होगा उसको बताएँगे कि भाई यहाँ पर हमें तीन फाइटर्स का एक मिशन चाहिए, इतने बजे से इतने बजे तक ये कार्रवाई चाहिए। तो वहाँ से फिर एयरफोर्स वाले एलोकेट करेंगे, लेकिन एलोकेट करने से पहले वो देखेंगे कि उनकी तो कोई जरूरत नहीं है। अगर उनकी कोई जरूरत होगी, उनका कोई मिशन अगर चल रहा होगा तो वो आपको नहीं देंगे, वो पहले अपना काम करेंगे। अब वो जो अपना काम कर रहे हैं, क्या उसका इंपैक्ट इस लड़ाई पर है या वो क्या क्या इंपैक्ट है? क्या दोनों इश्यूज जुड़े हुए हैं? क्या क्या किसी निर्णय पर जहाँ पर ये लड़ाई चल रही है, क्या उस निर्णय को हासिल किया जा सकेगा जिसमें एयरफोर्स बिजी है? ये एक सवाल हमेशा रहेगा। लेकिन इस दौरान क्या होगा कि आज की तारीख में, आज के जमाने में, जैसे हम यूक्रेन का युद्ध देख रहे हैं, बहुत स्पीड से लड़ाई होती है, इतने किस्म के हथियार हो गए कि इतना टाइम नहीं है आपके पास में कि ये इतनी सारी ब्यूरोक्रेसी के थ्रू जाकर और फिर आपको क्लोज सपोर्ट मिले। उतनी देर में लड़ाई का निर्णय हो चुका होगा, लड़ाई की परिस्थितियाँ बदली हो चुकी होंगी, शायद आपने अपनी शहादतें ज्यादा देकर आपने दुश्मन पर कब्जा कर लिया होगा और जब तक आपको एयर एफर्ट अलोकेट होगा तब तक उस इलाके के अंदर लड़ाई तकरीबन खत्म हो गई होगी या नतीजे पर पहुँच गई होगी। अब क्लोज सपोर्ट के अंदर आपके fighter aircraft ground support role के अंदर भी होते हैं, आपके अपाची जैसे हेलीकॉप्टर, अटैक हेलीकॉप्टर भी होते हैं, जो कॉन्टैक्ट बैटल के अंदर आपके टैंकों के बिल्कुल पीछे और ऊपर कवर में रहते हैं और उनको सपोर्ट दे रहे होते हैं। दुश्मन के टैंक जहाँ भी कहीं हो उनके ऊपर फायर करते हैं। लेकिन वो जब करेंगे जब वो आपको मिलेंगे, और वो आपको जब मिलेंगे जब एयरफोर्स को लगेगा कि हाँ इनको यहाँ दे देते हैं। तो ये सारी समस्याएँ हैं और ये समस्याएँ कारगिल के युद्ध में सामने आई और एक बहुत बड़ा लकूना था। इस लकूने की वजह से कितने सैनिक मारे गए इसके बारे में तो कोई चीज जग जाहिर नहीं हुई, लेकिन माना जाता है कि इससे फौज को काफी नुकसान भी हुआ। तो इसीलिए जो कारगिल रिव्यू कमेटी रिपोर्ट थी उसमें CDS के प्रावधान का जोर शोर से उल्लेख किया गया।
वाजपेयी सरकार, मनमोहन सरकार, बहुत इन लोगों ने अपने अपने लेवल पर प्रयास भी करे, लेकिन पूरे दिल लगा के नहीं करे, क्योंकि कहीं ना कहीं इन लोगों को ये डर, डर लगता था या उनके दिलों में, दिमाग में डर बिठा दिया गया था कि अगर आप CDS जैसी एक पावरफुल अपॉइंटमेंट खड़ी कर देंगे तो आपको कहीं ऐसा ना हो आने वाले समय में वो मिलिट्री कू ना कर दे। इतनी हास्यास्पद और इतनी बेवकूफाना बात, ये बात कर कर पॉलिटिशियंस के दिमाग में संदेह पैदा कर दिया, ब्यूरोक्रेसी के दिमाग में संदेह पैदा कर दिया। अब यहाँ पर ब्यूरोक्रेसी को भी ये लगता था कि यार अगर इतना पावरफुल जनरल वहाँ बैठ जाएगा तो हमारा जो स्टेटस है वो कमजोर पड़ जाएगा, तो हम इसको नहीं बनने देते। तो वो भी इंटरेस्टेड नहीं थे। एयरफोर्स तो चाहती ही नहीं थी कि CDS बने। अब वो क्यों नहीं चाहती है वो भी मैं आपको बताऊँगा। तो इस सब कश्मकश के चलते फिर मोदी सरकार आ गई और मोदी सरकार एक मजबूत सरकार आई और उन्होंने ये डिसीजन लिया कि भाई CDS बनाया जाए। अब जनरल बिपिन रावत जब उस CDS के पद पर नियुक्त हुए तो बहुत सारी पॉलिटिक्स हुई, व्हाट्सएप ग्रुपों के अंदर बहुत सारी अनाप शनाप बेकार की बकवास शुरू हो गई। उनको मोदी का पिट्ठू बता दिया गया, उनको उनको आरएसएस का नुमाइंदा बता दिया गया और बहुत सारी बेकार की बातें हुई। बेसिकली उनके अपॉइंटमेंट को, उनकी पर्सनैलिटी को डिसक्रेडिट करने का भरपूर प्रयास किया गया। अब वो खत्म हो गए हैं और अब देश को इंतजार है नए CDS का, लेकिन वो उसकी नियुक्ति नहीं हो रही है। तो वो क्यों नहीं हो रही है वो बताता हूँ, लेकिन पहले ये बताता हूँ कि एयरफोर्स को क्या तकलीफ है। एयरफोर्स को तकलीफ ये है, उसको ये लगता है कि अगर CDS थिएटराइजेशन, जो उसका मुख्य काम है, थिएटराइजेशन मतलब कि आर्मी, नेवी, एयरफोर्स के बीच में एक संयुक्त कमांड बनाना, यानी कि ईस्टर्न नेवल कमांड भी है, ईस्टर्न एयर कमांड भी है और ईस्टर्न आर्मी कमांड भी है। तीन तीन कमांड ईस्टर्न थिएटर को देख रही हैं। तो कहते हैं कि इनको सबको इकट्ठा कर दिया जाए, सारे एसेट्स इकट्ठे कर दिए जाएँ और इनको, इनके ऊपर एक कमांडर नियुक्त कर दिया जाए। तो उनको लगता है कि अगर ऐसा हो गया तो हमारा अस्तित्व खत्म हो जाएगा, हमारा जो रिसोर्स है वो तो सारे बढ़ जाएँगे, तो हम किस चीज के एयर चीफ रहेंगे, हमारे पास कौन सी फोर्स रहेगी जब हमारी पूरी फोर्स बढ़ चुकी होगी। तो ये उनका एक, एक, ये उनकी एक बहुत बड़ी डीप सीटेड ये प्रॉब्लम है, ऑर्गेनाइजेशनल इनसिक्योरिटी है। अब थोड़ी सी नजर इस पर भी डाल दें कि अमेरिका जैसे मुल्क के अंदर ये कैसे होता है। अमेरिका के अंदर नेवी के पास अपना एयर आर्म है, उसके अपने रिकॉनेसेंस एयरक्राफ्ट हैं, फाइटर एयरक्राफ्ट हैं, अपने हेलीकॉप्टर हैं। इंसिडेंटली इंडियन नेवी के पास भी अपना एयर आर्म है। बेसिकली ये कह रहे कि हमारी नेवी के पास भी अपनी एयरफोर्स है।
यूएस एयरफोर्स का रोल अलग है। यूएस एयरफोर्स के पास स्ट्रेटेजिक वेपन्स हैं, यानी कि न्यूक्लियर मिसाइल्स हैं, इंटरकॉन्टिनेंटल न्यूक्लियर मिसाइल्स की जिम्मेदारी उनकी है। यूएस एयरफोर्स के पास स्पेस एसेट्स है, आपकी surveillance satellites, intelligence gathering satellites, communication satellites, navigation satellite, इस सबको, इस सब का संचालन यूएस एयरफोर्स करती है। साइबर, साइबर हमलों की पूरी देखरेख और जिम्मेवारी यूएस एयरफोर्स की है। स्ट्रेटेजिक बॉम्बर्स, बी फिफ्टी टू जैसे बॉम्बर्स, स्टार फोर्ट्रेस जैसे बॉम्बर्स, ये यूएस एयरफोर्स की जिम्मेवारी है। प्रेडेटर जैसे long range UAVs, armed UAVs, ये जिम्मेवारी यूएस एयरफोर्स की है। Strategic lift, C seventeen Globemaster जैसे एयरक्राफ्ट, जहाँ पे आपको सैनिकों को फर्ज करो यूएसए से जर्मनी लेके जाना है, तो ये जिम्मेवारी एयरफोर्स के पास है। उसका एक अलग चार्टर है। हमारे यहाँ पे सब कुछ, सब कुछ जो भी हवा में उड़ता है वो एयरफोर्स कहती है जो भी हवा में उड़ता है वो सब हमारे पास होना चाहिए। अब इसको फिर कंपेयर करें यूएस एयरफोर्स के साथ में, तो यूएस एयरफोर्स का जैसे मैंने आपको बताया, तो वहाँ की जो यूएस आर्मी है उनके पास में अपना एयर सपोर्ट आर्म, अपने, अपने जहाज है उनके पास में, उनका जो एविएशन है, आर्मी एविएशन, उनके अपने जहाज हैं। ए टेन जैसे ग्राउंड सपोर्ट फाइटर एयरक्राफ्ट्स हैं उनके पास में, अपैची जैसे अटैक हेलीकॉप्टर्स हैं, ब्लैक हॉक जैसे एयरक्राफ्ट है। इस तरीके से उनके पास में अपना अमला है। हरक्यूलिस जैसे एयरक्राफ्ट है जो कि मीडियम लिफ्ट और टैक्टिकल लिफ्ट में काम आएँगे। तो आर्मी अपनी जिम्मेवारी के हिसाब से उसके पास में पर्याप्त साधन है और एयरफोर्स बड़ी चीज को देखने के लिए फ्री है। अब इंडिया के अंदर ऐसा नहीं है। इंडिया में अगर चलिए 71 का एक उदाहरण आज के परिप्रेक्ष्य में लेते हैं, मान लो कि अब इंडिया पाकिस्तान की लड़ाई हो जाती है, आप सबने वो लोंगेवाला का युद्ध के बारे में बहुत आपको जानकारी होगी, एक बॉर्डर पिक्चर भी बनी थी, आपने देखा कैसे जैकी श्रॉफ अपने हंटर फाइटर्स को लेकर और पाकिस्तानी टैंकों पर हमला करते हैं और कैसे वो पूरी लड़ाई का जो, जो रिजल्ट है वो चेंज हो जाता है because of air force. तो एयरफोर्स एक बहुत ही पावरफुल टूल है। तो ये जो बॉर्डर मूवी के अंदर जैकी श्रॉफ जिस रोल को अदा कर रहे थे वो था ग्राउंड सपोर्ट रोल। अब ग्राउंड सपोर्ट का सारा सामान फौज के पास हो, जिससे कि उसको ओवर the shoulder ना देखना पड़े, ब्यूरोक्रेटिक हैसल्स में समय बर्बाद ना किया जाए। उसके पास में अपनी टैक्टिकल लिफ्ट होनी चाहिए, यानी कि हैदराबाद से फौजें उठाकर आपको जैसलमेर में लेके आनी है, आपको भुज में उतारनी है, आपको जोधपुर में उतारनी है, तो आप एयरफोर्स की तरफ ना देखें, आप अपने C seventy C one thirty जो आपके एयरक्राफ्ट है उनको बोलें कि आप जाएं और इस बटालियन को या इस इक्विपमेंट को लेके इधर आ जाएं। अगर आपको बहुत बड़ा इक्विपमेंट लेना है, लाना है, टैंक और आर्टिलरी तोपें लानी है, तो आप एयरफोर्स को बोलें स्ट्रेटेजिक लिफ्ट के लिए कि भाई आप प्लीज हमारी मदद कर दें। आपके पास अपने हेली, अटैक हेलीकॉप्टर होंगे, आप अपनी कॉन्टैक्ट बैटल में अपनी जरूरत के हिसाब से टाइम एंड स्पेस को देखते हुए उनका इस्तेमाल कर सकेंगे और सही समय पर सटीक इस्तेमाल कर सकेंगे। समय बचेगा और आपकी डिसीजन मेकिंग के अंदर, आपकी डिसीजन पॉइंट के ऊपर एक पंच के तौर पर यह चीज उभर के आएगी। तो ये सारी कार्रवाई CDS कर रहे थे और वो बेचारे अब नहीं रहे, तो अब ये लोगों को आशंकाएं होने लग गई कि क्या ये गलत था, बेकार था, जरूरत नहीं थी, क्या मोदी सरकार ने ओवर इनिशिएटिव दिखा दिया और ये वगैरह वगैरह। तो दरअसल ऐसा नहीं है। दरअसल मोदी सरकार इसको और फाइन ट्यून करने जा रही है। अगर आपको याद हो, जनरल बिपिन रावत दो डिपार्टमेंट देख रहे थे, एक तो CDS का कारभार संभाला हुआ था और दूसरा उन्होंने डिपार्टमेंट ऑफ मिलिट्री अफेयर्स इसको भी संभाल रहे थे। इसका डीएमए का जो मेन जो काम था वो ये था कि तीनों सेनाओं के बीच में जो थिएटराइजेशन की जो प्रोसेस है, जिसके अंदर इक्विपमेंट शेयरिंग है और लॉजिस्टिक्स है और बहुत सारी चीजें हैं, तो उसको फाइन ट्यून करने की थी, वो भी बिपिन रावत देख रहे थे। तो अब ये सुनने में आ रहा है कि डीएमए का पद अलग और CDS का पद अलग होगा, CDS के लिए नियुक्ति अलग होगी और डीएमए की नियुक्ति अलग होगी। जो डीएमए बनेगा वो प्योरली प्योरली तीनों सेना अध्यक्षों में से किसी एक सेना अध्यक्ष को प्रमोट करके बनेगा। जो चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ बनेगा वो तीनों सेना अध्यक्षों में से एक किसी सेना अध्यक्ष को प्रमोट करके भी बन सकता है, वो किसी सीनियर आर्मी कमांडर को डायरेक्ट प्रमोट करके भी CDS बनाया जा सकता है। और सुनने में आ रहा है कि इस प्रावधान को भी किया जा रहा है कि कोई रिटायर्ड जनरल जिसकी उम्र अभी हो, वो पैंसठ साल का ना हुआ हो, उसको भी CDS बनाया जा सकता है। तो इस तरीके की बातें चल रही हैं, ये कुछ फाइन ट्यूनिंग हो रही है। इसी तरह इंटीग्रेटेड डिफेंस स्टाफ का एक हेडक्वार्टर भी बनाया गया था। जनरल जोशी उसके पहले सिस्क थे, कमांडर थे। ये इंटीग्रेटेड डिफेंस स्टाफ ये एक एक अंतरिम अरेंजमेंट था कि भाई CDS जब तक नहीं बनता है तो एक इंटीग्रेटेड डिफेंस स्टाफ बनाया जाए जो तीनों सेनाओं के बीच में समन्वय का काम करे, उनको उनको मिलाए। और वो किसको रिपोर्ट करेगा? Chief of staff, chief of staff committee है जो उसके जो बॉस होंगे उसको रिपोर्ट करेगा। और चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी का चीफ कौन होगा? वो तीनों सेना अध्यक्षों में से एक को जो सीनियर मोस्ट होगा, भाई आप जो है चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के बॉस हैं। तो ये एक अरेंजमेंट था। CDS बनने के बाद चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी की जरूरत नहीं रही। और आईडीएस का जो चीफ जिसको सिस्क बोलते हैं, उसके लिए ये था कि भाई इसको vice chief of defence staff बना दिया जाए। तो वो खैर प्रावधान था, लेकिन वो ऐसा किया नहीं। लेकिन अब सुनने में आ रहा है कि ये थ्री स्टार जनरल को vice chief of defence staff बनाया जाएगा कि अगर कोई हादसे में बॉस खत्म हो जाता है तो आपके पास में सेकंड इन कमांड है जो कि उसका पूरा कार्यभार संभाल के काम चला सकता है। और इसी तरह डीएमए, डीएमए भी रिडंडेंसी कि एक व्यक्ति के जाने से पूरा सिस्टम जो है ऐसा लगता है कि कोलैप्स हो गया। तो डीएमए जो काम कर रहा है वो अपना काम करता रहेगा और CDS के पास भी ज्यादा बोझ नहीं होगा काम का, और जो उसका जो काम है टू एडवाइस द गवर्नमेंट वो अच्छी तरह कर पाएंगे। और द बेस्ट पार्ट is कि जो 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 भी डीएमए का जो अधिकारी होगा, बॉस होगा, चीफ होगा, वो भी CDS को रिपोर्ट करेगा, तीनों सेनाध्यक्ष भी CDS को रिपोर्ट करेंगे, और CDS जो है प्रधानमंत्री, रक्षा मंत्री और इन सबको रिपोर्ट करेंगे। तो ये बेसिकली है, इसीलिए विलंब हो रहा है क्योंकि ये fine tuning ministry of defence और CDS के ऑफिस में चल रही है। तो ये था मेरा पूरा वीडियो आपको समझाने के लिए कि क्या CDS की इश्यूज आ रहे हैं और क्यों इसमें देरी हो रही है। तो अब मेरे को दीजिए इजाजत, फिर मुलाकात करते हैं किसी नए विषय को लेकर, किसी नए टॉपिक पर, और इंतजार कीजिए मेरे वीडियो का। ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो उन लोगों में जरूर शेयर कीजिए जो इस चीज को जानने के इच्छुक हैं। जय हिंद।